Welcome to sociology classes. मैं हूं आपका दोस्त शिबू। आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में। आज हम Society के बारे में पढ़ने वाले हैं। जब हम sociology पढ़ते हैं, sociology में हमें बहुत सारे बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ने होते हैं। कुछ कॉन्सेप्ट जो हमें लगता है कि हम उनके बारे में जानते हैं, लेकिन हमें अक्सर जब पढ़ते हैं, जब यहाँ पर बुक्स में इनका जिक्र होता है, तब हमें अक्सर कंफ्यूजन होती है। जैसे society, community, association, institution, organisation, social group, ये सारे टर्म्स हम सुन चुके हैं, लेकिन sociology में इनका मीनिंग क्या है, sociology में हम इनको किस तरीके से डिफाइन करते हैं, ये हमें जानना ज़रूरी है, क्योंकि sociology में हमें ये सारे कॉन्सेप्ट बार-बार पढ़ने पड़ते हैं। तो इसी तरीके का एक बेसिक कॉन्सेप्ट Society के बारे में आज हम पढ़ेंगे। यहाँ पर हम देखेंगे कि Society का मतलब क्या होता है, इसको हम किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, Society के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में जानेंगे, फिर Society और कम्युनिटी के बीच में डिफरेंशिएशन देखेंगे। ये जो डिफरेंशिएशन का टेबल है, ये हमें Society के कॉन्सेप्ट को और भी क्लेरिफाई करने में, जो भी डाउट्स है वो क्लेरिफाई करने में मदद करेगा। फिर आखिर में देखेंगे theories on origin of society. Society का ओरिजिन किस तरीके से हुआ है, इसके रिलेटेड जो भी थ्योरीज है वो सारे चीज़ों के बारे में हम आज के इस क्लास में डिस्कस करेंगे। आज यहाँ पर हम सिर्फ Society डिस्कस करेंगे, बाकी जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स है उनको हम अगले क्लासेस में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर आप लोग मेरे चैनल पे जा सकते हो, वहाँ पर प्लेलिस्ट सेक्शन चेक कीजिएगा, वहाँ पर आपको इसके रिगार्डिंग प्लेलिस्ट मिल जाएगी। आप लोग प्लेलिस्ट से इजीली चीज़ें ढूंढकर स्टडी कर सकते हो। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे आपको sociology रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे और यहाँ पर आपको बहुत सारे प्लेलिस्ट भी मिलेंगे। तो चलिए आज का ये जो सेशन है ये हम शुरू करते हैं। जब हम sociology पढ़ते हैं, sociology का सिंपल डेफिनेशन क्या है? sociology को हम कह सकते हैं साइंस ऑफ Society, यानी कि हमारा समाज या फिर Society का जो साइंस है, जो विज्ञान है, इसको ही हम sociology कहते हैं। इस वजह से हमें Society को जानना ज़रूरी है। Society को जाने बगैर हम क्या स्टडी कर रहे हैं sociology में, इसको समझ पाना थोड़ा मुश्किल है। तो आज के इस क्लास में हम Society के बारे में ही पढ़ेंगे। Society जो टर्म है ये डिराइव हुआ है लेटिन वर्ड सोसियस से, जिसका मतलब है कॉम्पेनियनशिप या फिर फ्रेंडशिप। अब इसी सोसियस वर्ड के मीनिंग से ही आप लोगों को पता लग रहा होगा कि sociology जो टर्म है वो हमें लोगों के बीच में रिलेशनशिप के बारे में बता रहा है। यहाँ पर कॉम्पेनियनशिप या फिर फ्रेंडशिप के बारे में बात की जा रही है, जहां पर लोग एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं।
तो अब हम इसके डेफिनेशन की तरफ आगे बढ़ते हैं। sociology Society को बहुत सारे अलग-अलग थिंकर्स अपने तरीके से डिफाइन कर चुके हैं। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशन मैंने दी है। इनमें से सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो है मैकाइवर का। मैकाइवर ने कहा है society is a web of social relationship, यानी कि Society सोशल रिलेशनशिप का एक जाला है। जाले में हम क्या देखते हैं, बेसिकली वेब में हम क्या देखते हैं कि एक नॉट दूसरे नॉट से जुड़ा हुआ होता है, एक चीज दूसरे चीज से लिंक्ड होती है। इसी तरीके से Society में अनगिनत सोशल रिलेशनशिप हमें देखने को मिलती है और ये सारे जो सोशल रिलेशनशिप है इनको जब हम जोड़ देंगे तब ये हो जाएगा हमारा Society. इसी तरीके से प्रोफेसर गिडिंग्स ने भी Society को डिफाइन किया था। उन्होंने कहा था कि Society बेसिकली एक यूनियन है। यहाँ पर बहुत सारे जो ऑर्गेनाइजेशन है वो फॉर्मल रिलेशनशिप के द्वारा एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। यहाँ पर जो लोग हैं वो जो इंडिविजुअल्स है वो एक दूसरे के साथ जब फॉर्मल रिलेशनशिप में जुड़े हुए होते हैं तब इसको हम Society कहते हैं। जैसे अगर हम एग्जाम्पल ले, यहाँ पर हम अर्बन Society देखते हैं, रूरल Society देखते हैं, यहाँ पर हर जगह पर जो लोग होते हैं उनके बीच में कुछ फॉर्मल रिलेशनशिप होती है। यहाँ पर लोग एक दूसरे के बारे में क्या सोचते हैं, उनके बीच में क्या लगाव है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर लोगों के बीच में जो रिलेशनशिप है, लोग एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं, वो मायने रखता है। जैसे अर्बन Society में हम देखते हैं कि लोग शहर में लोग अपने मतलब से ही मतलब रखते हैं, उनके पड़ोस में के घर में क्या हो रहा है, वहाँ पर क्या प्रॉब्लम चल रही है, इसमें इतना ज़्यादा इंटरफेयर नहीं करते हैं। यानी कि वहाँ पर हमारे सेंटिमेंट इतना ज़्यादा मायने नहीं रखते हैं। यहाँ पर मायने रखते हैं कि उस एरिया में कौन से लोग रह रहे हैं, उस Society में कौन से लोग रह रहे हैं, लोगों के बीच में किस तरीके का इंटरेक्शन है, इसके ऊपर ज़्यादा जोर दिया जाता है। अब जीडीएम कोल Society को डिफाइन करते हुए कहते हैं Society एक ऐसा कॉम्प्लेक्स सिस्टम है जहां पर एसोसिएशंस और इंस्टीट्यूशंस होते हैं, जहां पर बहुत सारे कम्युनिटीज भी होते हैं जो एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई होती है। अब यहां पर आप लोगों को लग रहा होगा कम्युनिटी वार्ड है, एसोसिएशन है, इंस्टीट्यूशंस है, ये सारे चीजें थोड़ी अलग है, उनको हम अलग तरीके से डिफाइन करेंगे आगे के क्लासेस में। यहाँ पर आप सिंपली याद रखिएगा कम्युनिटी और Society ये दोनों अलग है। Society जो है यहाँ पर एक ब्रॉडर टर्म है और कम्युनिटी एक स्मॉलर टर्म है, जहां पर कम्युनिटी सेंटीमेंट और एक जियोग्राफिकल एरिया के बारे में बात की जा रही है।
अब Society का जो कॉन्सेप्ट है, डेफिनेशन तो हमने देख ली है, अब हमें इसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में समझना होगा। कैरेक्टरिस्टिक के द्वारा ही हम आइडेंटिफाई कर पाएंगे कौन सी ग्रुप को हम Society कह रहे हैं। बहुत सारे ग्रुप एसोसिएशन होंगे, कुछ इंस्टीट्यूशन होंगे, कुछ हमारा सोशल ग्रुप होंगे, इस तरीके का अलग-अलग ग्रुप्स है। इस इनमें से कौन सा Society है ये हमें उसके कैरेक्टरिस्टिक देखकर ही पता चलेगी। अब देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट Society के characteristics. Society consists of people, यानी कि Society में लोग होंगे। ये सबसे आम बात है कि हम कहीं पर भी जाए, अगर कोई Society होनी है तो यहाँ पर लोगों का होना ज़रूरी है, यानी कि ह्यूमंस के द्वारा, ह्यूमन जब एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में रहेंगे, सोशल रिलेशनशिप में, यहाँ पर उनके बीच में कुछ सोशल लाइफ होगा, तब ये एक Society बनेगी और यहाँ पर इंसानों का होना ज़रूरी है। यहाँ पर जो लोग होते हैं Society में, उनके बीच में म्यूचुअल इंटरेक्शन होता है, यानी कि जो लोग हैं वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं, बातचीत करते हैं, किसी ना किसी वजह से वो एक दूसरे के टच में आते हैं, उनके बीच में इंटरेक्शन होता है। और ये जो लोग हैं वो एक दूसरे के बारे में म्यूचुअली अवेयर है, वो किस तरीके से सोचते हैं या फिर किस तरीके से बातें करते हैं, ये सारे चीज़ों के बारे में हम अवेयर होते हैं। मान लीजिए आप दिल्ली में रह रहे हो, यहाँ पर बहुत सारे डाइवर्स तरीके के लोग हैं, तो हम यहाँ पर किस तरीके से इंटरेक्शन करेंगे ये हमें पता है। यहाँ पर हम दूसरों के बारे में भी अवेयर है कि वो लोग किस तरीके से हमारे साथ इंटरेक्ट करेंगे, हमें उनसे किस तरीके से बातचीत करनी चाहिए, वो सारे चीज़ें हमें पता है। हम अगर किसी भी एक ट्राइब के बीच में जाते हैं, उनके साथ जिस तरीके से इंटरेक्ट करेंगे या फिर रूरल सेटिंग में जिस तरीके का इंटरेक्शन देखेंगे, सेम पैटर्न हमें शहर में नहीं मिलेगा। यहाँ पर शहर में इंटरेक्शन का पैटर्न अलग होगा, अवेयरनेस एक दूसरे के बारे में ये भी थोड़ा डिफरेंट होगा। अब ये जो Society है ये डिपेंड करता है लाइकलीनेस के ऊपर। सबसे एसेंशियल जो पॉइंट है Society का वो है लाइकलीनेस। जो भी लोग इसमें हैं, इस Society में का हिस्सा होते हैं, उनके बीच में कुछ सिमिलरिटीज होनी चाहिए। यहाँ पर उनके नीड्स को लेकर, उनका एम क्या होगा, उनका आइडिया, उनका वैल्यू, ये सारी चीज़ें जो है ये इनमें कुछ ना कुछ हमें सिमिलरिटीज देखने को मिलेगी। यहाँ पर डिफरेंसेस भी है लेकिन सिमिलरिटीज हमें देखने को मिलती है। लाइफस्टाइल में हम सिमिलरिटी देखते हैं, लेकिन अगर आप एग्जाम्पल ले लो, अगर आप बाजार जा रहे हो, अगर आपके बीच में सिमिलरिटीज नहीं है तो आपको कैसे पता चलेगा कि जो दुकानदार है वो आपको क्या बेचेगा? वो कुछ भी बेच सकता है। आप कौन सी चीज़ में इंटरेस्टेड हो, आप सभी में कौन सा चीज़ कॉमन है ये पता है। इस वजह से Society लाइकलीनेस के ऊपर डिपेंडेंट है, जहां पर लोगों का कुछ कॉमन नीड्स होते हैं, कुछ एम्स होते हैं, कुछ आइडियाज, कुछ वैल्यूज सेम होते हैं।
अब यहाँ पर लाइकलीनेस के साथ साथ डिफरेंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डिफरेंस के बगैर Society आगे नहीं बढ़ेगी। Society में जैसे हमने अभी तक लाइकलीनेस देखा है, इसी तरीके से Society में डिफरेंसेस भी होते हैं। डिफरेंसेस के वजह से ही लोग एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं। जैसे अगर हम एक Society की बात करें, मैं एक टीचर हूं, मैं खेती बाड़ी नहीं कर सकता। जो लोग खेती बाड़ी करते कर सकते हैं वो शायद पढ़ा नहीं सकते हैं। इसी तरीके से कुछ लोग लॉयर है, कुछ लोग पुलिस है, इस तरीके से डिफरेंट लोगों का काम अलग है। यहाँ पर हमें डिफरेंसेस देखने को मिलती है। इन डिफरेंसेस के वजह से ही हम एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं। जैसे मैं बच्चों को पढ़ाऊंगा और जो लोग किसान हैं वो मुझे खेती करके मुझे खाना प्रोवाइड करेंगे। इस तरीके से डिफरेंसेस भी हमें Society में देखने को मिलती है। अब ये लाइकलीनेस और डिफरेंसेस यानी कि सिमिलरिटी और डिफरेंसेस, ये दोनों से होती है डिवीजन ऑफ लेबर और कोऑपरेशन। कोऑपरेशन हमारी Society के लिए ज़रूरी है, क्योंकि हम एक दूसरे को अगर कोऑपरेट करेंगे तभी हमारी Society में Society सही ढंग से चलेगा और Society में काम आगे बढ़ता रहेगा। यहाँ पर हमें डिवीजन ऑफ लेबर देखने को मिलता है डिफरेंसेस के वजह से। एक एक इंसान अलग तरीके का काम कर रहा है, हर किसी का अपना अलग रोल है, अलग वर्क है और वो लोग अपना काम कर रहे हैं। इसी वजह से Society जो है वो एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करता है। यहाँ पर जो भी लोग हैं वो सारे एक सेम टास्क नहीं करते, अलग अलग टास्क करने के वजह से, अलग अलग काम करने के वजह से एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होते हैं। ये जो Society है, Society का नेचर होता है डायनामिक, ये स्टेटिक नहीं होता है, यानी कि ये फिक्स्ड नहीं है। कोई भी Society हो वो फिक्स्ड नहीं होता है, वो समय के साथ साथ, वक्त के साथ साथ वो बदलता जाता है। इस वजह से Society डायनामिक है, जहां पर हमें चेंजेस देखने को मिलते हैं और हर ह्यूमन Society में कुछ ना कुछ चेंजेस, कुछ पॉइंट ऑफ टाइम हमें देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर और एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है Society का, वो है सोशल कंट्रोल। हर Society में हमें कुछ ना कुछ हद तक सोशल कंट्रोल देखने को मिलती है। कुछ तरीके होते हैं जिसके द्वारा हमारा बिहेवियर को कंट्रोल किया जाता है। यहाँ पर बिहेवियर को कंट्रोल करने का तरीका इनफॉर्मल भी हो सकता है, फॉर्मल भी हो सकता है। जैसे अगर आप अपने घर में रहोगे तो आपको रूल्स रेगुलेशंस लिख के नहीं दिए जाएंगे, आपको बता दिया जाएगा कि आपको किस तरीके से बिहेव करना है। आप अगर Society में रहोगे, आपका कस्टम्स क्या होंगे, ट्रेडिशन क्या है, फोकुए, मोरे, मैनर्स, ये सारे चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने रखती है। ये सारी चीज़ें आपको कंट्रोल करती है कि किस तरीके से आप बिहेव करोगे। आप किसी भी एक जगह पर, आप अगर बाजार में जाओगे तो आप शर्ट उतार के नहीं चल सकते हो, ये आपको किसी ने बताया नहीं है, ये आपको पता है। कुछ मैनर्स होते हैं, जो कुछ कंट्रोल मैकेनिज्म होते हैं जो आपको इनफॉर्मली कंट्रोल करते हैं। आपको मंदिर में जाना है, वहां पर किस तरीके का बिहेवियर करना है, ये भी पहले से ही आपके दिमाग में सेट होता है। और कुछ सोशल कंट्रोल के मीन होते हैं फॉर्मल, जहां पर रिटर्न रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, जैसे law, legislation, constitution, police, court, army, ये सारे चीजें हमारा फॉर्मल सोशल कंट्रोल का मीन्स है। यहाँ पर हमारे ऊपर कुछ रूल्स रेगुलेशन गवर्नमेंट के द्वारा दिए जाते हैं जिसको हमें मानकर चलना पड़ता है। अगर हम इनको पालन नहीं करते हैं तो हमें सजा मिलती है। इस तरीके से सोशल कंट्रोल के हमारा फॉर्मल और इनफॉर्मल दो तरीके का सोशल कंट्रोल हो सकता है। आशा करता हूं ये जो कैरेक्टरिस्टिक है, कैरेक्टरिस्टिक के द्वारा आपको Society क्या है इसके बारे में पता चल चुका है। अब बहुत ज्यादा टाइम, बहुत बार ऐसा हुआ है कि हमें लगता है Society और कम्युनिटी एक जैसे चीजें हैं, इस वजह से हमें इनके बीच में डिफरेंसेस पता होना चाहिए, तब हम सही तरीके से एग्जाम में आंसर कर पाएंगे। ये डिफरेंस का टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है। अब Society क्या है? ये वेब ऑफ सोशल रिलेशनशिप है जहां पर बहुत सारे लोग होते हैं, उनके बीच में कुछ ना कुछ रिलेशंस होती है। लेकिन कम्युनिटी में सिर्फ रिलेशन होना काफी नहीं है। कम्युनिटी में एक ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं जहां पर वो लोग एक पर्टिकुलर एरिया से बिलोंग करते हैं और उनके बीच में वही फीलिंग होता है, यानी कि उनके बीच में एक सेंटिमेंट होता है कि वो लोग इकट्ठा है। हर ग्रुप के में, Society में अगर आप जाओ, शहर में बहुत सारे लोग होते हैं, उनके बीच में इस तरीके का लगाव हमें देखने को नहीं मिलता है। लेकिन अगर कोई कम्युनिटी, कोई रूरल Society में खासकर जाओगे, ट्राइबल कम्युनिटी में जाओगे, तो वहां पर आप देखोगे कि उनके बीच में फीलिंग है, वो एक दूसरे के लिए फील करते हैं, उनके बीच में कुछ सेंटिमेंट काम करते हैं। अगर किसी का बुरा हो रहा है तो बाकी लोग उसको, उस जो बुरा हो रहा है उसको कम करने के लिए या फिर उसको खत्म करने के लिए आगे आएंगे। तो इस तरीके का कम्युनिटी में हमें वही फीलिंग देखने को मिलता है। Society कोई जियोग्राफिकल एरिया से बिलोंग नहीं करता है, यहाँ पर कोई पर्टिकुलर जियोग्राफिकल एरिया नहीं होता है Society का, लेकिन कम्युनिटी का एक लोकेलिटी या फिर जियोग्राफिकल एरिया होता है। Society एब्स्ट्रैक्ट होती है और कम्युनिटी कॉन्क्रीट होता है। कम्युनिटी एक फिक्स्ड होता है कि कौन से लोग इसका मेंबर होंगे, ये एक फिक्स्ड होता है। लेकिन Society में ऐसा नहीं है, कोई भी इंसान उस Society का हिस्सा हो सकता है। कम्युनिटी सेंटिमेंट हमारे Society के लिए हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। वही फीलिंग अगर होगा तो भी चलेगा, नहीं होगा तो भी कोई बात नहीं है। यहाँ पर वही फीलिंग की बात इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है। लेकिन जब हम कम्युनिटी की बात करते हैं, वहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट बहुत ज़्यादा मायने रखती है। Society बहुत ही बड़ा होता है, कम्युनिटी से बड़ा होता है, और कम्युनिटी छोटा होता है Society से। बहुत सारे कम्युनिटी से मिलकर एक Society भी बन सकती है।
अब ये डिफरेंसेस के बाद आप लोगों को पता चल चुका होगा कि हम Society कौन सी चीज़ को कहते हैं और इसके साथ कम्युनिटी का क्या डिफरेंस है। अब आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं theories on origin of society. Society का ओरिजिन किस तरीके से हुआ है, Society का स्टार्टिंग किस तरीके से होता है, इसको लेकर बहुत सारे अलग-अलग स्कॉलर्स हैं जिनका डिफरेंट आइडिया है, डिफरेंट तरीके से वो लोग Society के ओरिजिन के बारे में बात करते हैं। बहुत सारे थ्योरीज हमें देखने को मिलते हैं ओरिजिन ऑफ Society को लेकर। यहाँ पर हम देखते हैं divine origin theory, force theory, patriarchal and matriarchal theories, social contract theory, organismic theory. इसके अलावा भी और भी थ्योरीज है, वो सारे इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। अब एक एक करके हम इनको थोड़ा origin, theories of origin of society को पढ़ने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। पहला जो थ्योरी है वो है डिवाइन ओरिजिन थ्योरी। Society का जन्म, इस थ्योरी के हिसाब से Society का जन्म हुआ है भगवान के इच्छा से। भगवान ने ही ये Society को क्रिएट किया है। भगवान ने जैसे हम इंसानों को क्रिएट किया है, पशु पक्षी को क्रिएट किया है, जैसे पेड़ पौधे को क्रिएट किया है, इसी तरीके से भगवान ने ही हमारी Society को बनाया है। ये डिवाइन ओरिजिन थ्योरी कहता है। अब इस थ्योरी से थोड़ा हटके है फोर्स थ्योरी। फोर्स थ्योरी के हिसाब से फोर्स के वजह से, फोर्स के कारण से हमारा Society का क्रिएशन हुआ है। हमारे Society में कुछ लोग हैं जो पावरफुल है और कुछ लोग हैं जो वीकर सेक्शन के लोग हैं। जो स्ट्रांग पीपल है वो वीक लोगों को दबाने के लिए एक Society का क्रिएट करते हैं, यानी कि अपना फोर्स को एग्जर्ट करने के लिए, अपना फोर्स, अपना जो डोमिनेंट पावर है उसको प्रयोग करने के लिए लोगों ने Society को क्रिएट किया है। फिर जो तीसरा थ्योरी है वो है पेट्रियार्कल एंड मेट्रियार्कल थ्योरीज। ये जो थ्योरीज है वो कहते हैं कि फैमिली सिस्टम के एक्सपांशन के वजह से, फैमिली सिस्टम के आने से हमारे समाज में Society क्रिएट हुआ है, यानी कि फैमिली सिस्टम के एक्सपांशन के वजह से Society का क्रिएशन होता है। अब ये जो तीन थ्योरीज है, ये थ्योरीज को इतना ज़्यादा सोशियोलॉजिस्ट नहीं मानते हैं क्योंकि यहाँ पर कुछ ना कुछ लॉजिक की कमी है। यहाँ पर जो सोशियोलॉजिस्ट है वो इनसे हटकर दो और theories on origin of societies है, उनको, उनके ऊपर ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, उनके ऊपर ज़्यादा विश्वास दिखाते हैं। वो है social contract theory, organismic theory. ये दोनों थ्योरी को बहुत सारे अलग-अलग सोशियोलॉजिस्ट मानते हैं। अब इन ये थ्योरीज क्या है थोड़ा देख लेते हैं। यहाँ पर जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी है, यानी कि यहाँ पर लोग कॉन्ट्रैक्ट में कॉन्ट्रैक्ट के वजह से एक दूसरे के साथ रहते हैं और Society का क्रिएशन हुआ है। यहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग फिलोसोफर हैं जिन्होंने इस थ्योरी को माना है। उनके हिसाब से हमारा जो ह्यूमन माइंड है या फिर जो हम लोग हैं वो कुछ ना कुछ पाने के लिए काम करते हैं। हर किसी का कुछ ना कुछ चाह, चाहत होती है, हम कुछ पाना चाहते हैं और इसी वजह से हम हरदम काम करते रहते हैं। अब थॉमस होबिस कहते हैं कि Society लोगों के प्रोटेक्शन के लिए तैयार की गई है। लोग जो ह्यूमंस है वो एक दूसरे का साथ रहते हैं, हर किसी का अपना नीड है, वो अपने नीड्स को फुलफिल करना चाहते हैं। इस वजह से ऐसा भी हो सकता है कि Society में एनार्की आ सकता है, किसी को फूड की ज़रूरत है तो अगर वो दूसरे से छीन के ले जाएगा तो कैसे चलेगा, अगर किसी को सेक्स की ज़रूरत हो, अगर दूसरे किसी भी इंसान से वो सेक्स कर रहा हो तो कैसे चलेगा। इस तरीके से अगर चलेगा तो Society हमारा खराब हो सकती है। लोगों का कुछ नीड्स है उसको फुलफिल करने की कोशिश करते हैं लोग। अब ये जो लोग हैं वो एक दूसरे के एनिमी बन जाते हैं ये सारे कारण से। इस वजह से हमारे Society के जो लोग हैं, मेंबर हैं, इनको प्रोटेक्ट करना ये सारे एविल कॉन्सिक्वेंसेस से बहुत इंपॉर्टेंट है। तब लोगों ने मिलकर ऑर्गेनाइज होकर Society बनाई है। ये सारे लोग जो ये कॉन्सिक्वेंसेस को झेलने की क्षमता Society को दे रहे थे या फिर जो लोग हैं ये सारे जो प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम्स को फेस करने की ताकत या फिर इनको एक सही डायरेक्शन में फॉरवर्ड करने की जो ताकत है वो हमें देता है Society. इसी वजह से ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी कहता है कि लोग अपने ही खुद के ही एक दूसरे के एनिमी हैं, इनको इस एविल कॉन्सिक्वेंसेस से बचाने के लिए Society को ऑर्गेनाइज किया गया है। लोगों ने मिलकर ये Society को क्रिएट किया है। ये थॉमस होबिस मानते हैं। साथ ही साथ John Locke, Rousseau, Adam Smith, ये जो सारे स्कॉलर्स हैं ये भी सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी को मानते हैं, जहां पर कहा जाता है कि लोग एक दूसरे को बचाने के लिए अपने साथ Society को क्रिएट करते हैं। अब देखते हैं ऑर्गेनिज्मिक थ्योरी ऑफ Society के बारे में। Organismic theory of society basically society को एक बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म के साथ कंपेयर करता है। यानी कि कोई भी एक ऑर्गेनिज्म में जैसे अलग-अलग अंग होते हैं जो फंक्शन करती है, जैसे उसका आँख, नाक, मुंह, हाथ, इस तरीके का अलग-अलग अंग है जो काम करती है, एक साथ मिलकर ही फंक्शन करती है। इसी तरीके से हमारा Society जो है वो भी इसी तरीके से ही काम करती है। फंक्शनिंग के साथ-साथ जिस तरीके से हम देखते हैं कि एक बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म जैसे कोई इंसान वो पहले जन्म लेता है, जन्म के बाद वो मेच्योर होता है, फिर धीरे-धीरे वो बूढ़ा होता है और बाद में उसका डेथ हो जाती है। इसी सेम तरीके से हर Society का जन्म होता है, फिर वो धीरे-धीरे मैच्योर होता है और मैच्योर होने के बाद उसका डिक्लाइन हो जाता है, यानी कि वो खत्म हो जाती है। इसी तरीके से यहाँ पर Society के साथ ऑर्गेनिज्म को कंपेयर किया गया है। इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट जो थ्योरी दिया है वो है हर्बर्ट स्पेंसर ने। हर्बर्ट स्पेंसर ने ही Society को ऑर्गेनिज्म के साथ कंपेयर किया है और इन, इन्होंने बहुत सारे बातें भी बताई है इस थ्योरी के बारे में। मैंने ऑलरेडी हर्बर्ट स्पेंसर का डिटेल क्लास पहले करा के रखी है, आप लोग वो क्लास देख सकते हो। तो यहाँ पर हर्बर्ट स्पेंसर के अलावा भी मुरे भी है जिन्होंने इस ऑर्गेनिज्मिक थ्योरी ऑफ Society के बारे में कहा है और इसको सपोर्ट किया है। तो आप आशा करता हूं यहाँ पर जो भी थ्योरीज मैंने पढ़ाई है, Society के रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट मैंने बताई है, वो सारे चीज़ें आप लोगों को <clears throat> याद हो गया है, आप लोगों को कोई और दिक्कत नहीं है। फिर भी अगर आपको प्रॉब्लम महसूस होता है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो आज का क्लास यहाँ पर ही ख़त्म करता हूँ। अगर क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि शेयरिंग is caring. मिलते हैं अगली सेशन में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।